आकाशवाणी से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। छिंदवाड़ा ज़िले के अमरवाड़ा उपचुनाव के लिए चल रही मतगणना में भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में कड़ा मुकाबला देखने को मिला। मतगणना सुबह आठ बजे से प्रारंभ हुई। प्रारंभिक रुझान में कांग्रेस आगे चल रही थी और ग्यारहवें राउंड तक छह हज़ार से अधिक मतों की लीड ले ली थी। लेकिन उन्नीसवें राउंड आने तक भाजपा ने कांग्रेस को करीब दो हज़ार मतों से पीछे कर दिया। अंतिम बीसवें राउंड में भाजपा प्रत्याशी कमलेश शाह आगे चल रहे हैं। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज मुंबई के गोरेगांव की इंजीनियरिंग सर्विस कंपनी एनईएससीओ प्रदर्शनी केंद्र में उनतीस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए से अधिक की सड़क, रेलवे और बंदरगाह परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। शाम को श्री मोदी भारतीय समाचार सेवा सचिवालय में आईएनएस टावर्स का उद्घाटन करेंगे। प्रधानमंत्री सोलह हज़ार छह सौ करोड़ रुपए की ठाणे बोरीवली सुरंग परियोजना की आधारशिला भी रखेंगे। करीब 12 किलोमीटर लंबी इस दोहरी ट्यूब सुरंग से ठाणे से बोरीवली तक की यात्रा 12 किलोमीटर कम हो जाएगी और यात्रा में लगभग एक घंटा कम लगेगा। प्रधानमंत्री लगभग 5,600 करोड़ रुपए की लागत वाली मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना का भी शुभारंभ करेंगे। नीति आयोग के एसडीजी INDIA इंडेक्स 2023-24 में मध्य प्रदेश सड़सठ समग्र अंकों के साथ फ्रंट रनर राज्य बन गया है। प्रदेश ने लक्ष्य ज़िम्मेदारी के साथ उपभोग और उत्पादन, भूमि पर जीवन, सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा, स्वच्छ पानी और स्वच्छता, सतत शहरी और सामुदायिक विकास तथा लक्ष्य गरीबी उन्मूलन में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। वर्ष 2021-22 में मध्य प्रदेश बासठ अंकों के साथ परफॉर्मर राज्य था। सूचकांक के अनुसार मध्य प्रदेश ने एक करोड़ छत्तीस लाख व्यक्तियों को बहुआयामी गरीबी से बाहर निकाला है। प्रदेश में संतानवे दशमलव आठ सात प्रतिशत लाभार्थियों को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत कवरेज मिल रहा है। कुल प्रसव में से संस्थागत प्रसव का प्रतिशत अंठानवे दशमलव चार आठ है। नौ से ग्यारह महीने की आयु के समूह में पूर्ण टीकाकरण वाले बच्चों का प्रतिशत तिरानवे दशमलव एक नौ है। प्रदेश के सभी नगरों में प्रवेश द्वार बनाए जाएँगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कल भोपाल में राष्ट्रीय राजमार्गों एवं राज्य राजमार्गों के विकास की समीक्षा करते हुए कहा कि मार्गों पर नगरों की संस्कृति, उनकी ऐतिहासिकता तथा विशिष्ट पहचान को दर्शाते प्रवेश द्वारों का निर्माण किया जाए। यह प्रवेश द्वार नगरों की पहचान बनने के साथ साथ मार्गों पर निगरानी करने तथा सुरक्षा व्यवस्था के लिए भी उपयोगी सिद्ध होंगे। बैठक में राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं की समीक्षा में दमोह से शाहगढ़, मुरैना सबलगढ़, धार गुजरी, बमीठा सतना, सतना से चित्रकूट, जबलपुर दमोह व औबेदुल्लागंज बैतूल नागपुर मार्ग के पृथक पृथक निर्माण स्तर एवं उज्जैन से झालावाड़ मार्ग को टू लेन से फोर लेन करने के संबंध में विचार विमर्श हुआ।
मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आज मुंबई में विभिन्न क्षेत्र के प्रमुख उद्योगपतियों से इंटरेक्टिव सेशन में संवाद किया। मुख्यमंत्री ने निवेश के अवसरों को बढ़ाने के लिए होने वाले इंटरेक्टिव सेशन में जीआईएस 2025 को सफल बनाने प्रमुख उद्योगपतियों को आमंत्रित किया। इंटरेक्टिव सेशन की शुरुआत सुबह दस बजे से हुई। डॉक्टर यादव ने उद्योगपतियों से राउंड टेबल मीटिंग एवं वन टू वन चर्चा भी की। भारत और जिम्बाब्वे के बीच चौथा टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच आज हरारे में खेला जाएगा। पाँच मैचों की श्रृंखला में भारत दो एक से आगे है। श्रृंखला का पांचवां और अंतिम मैच हरारे में ही कल खेला जाएगा। शुभमन गिल के नेतृत्व में पहले मैच में भारत को जिम्बाब्वे से तेरह रन से हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद भारत ने अगले दोनों मैच जीतकर श्रृंखला में दो एक की बढ़त ले ली थी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। अपराध कर भागने वाले अपराधियों और अपराध के उपयोग में आने वाले वाहनों पर नज़र रखने के लिए आगरमालवा शहर में 35 स्थानों पर एक सौ अड़सठ हाईटेक सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएँगे। पैंतीस पीटीजेड कैमरे चयनित स्थलों पर लगाए जाएँगे। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण नर्मदापुरम की ओर से ज़िले के ग्राम निसाड़िया स्थित हायर सेकेंडरी स्कूल में विधिक साक्षरता शिविर और पौधारोपण कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।